बारत की वो 10 जगे जो श्रापी थें जहां रात में जाना खत्री दिखाली नहीं अगर आप का कलेजा मजबूत है आप रुमांच का शौख भी रखते हैं तब भी भारत की इन जगों में जाने से पहले जरूर सोचें क्योंकि ये जगे श्रापी थें यहां रात के समय होती है कुछ ऐसी घटनाएं जो कि इन्हें रहसमाई और खतरनाक बनाती हैं पताते हैं कौन-कौन सी जगे हैं राजिस्तान के बारे में आपने सुना होगा राजिस्तान के बर्मेर जिले में इस्थित एक किरंडू का मंदीर है जिसे राजिस्तान का खजुराहों भी कहते हैं इस मंदीर के बारे में कहा जाता है कि ये श्रापी थें एक सादो के श्राप के कारण यहाں लोग शाम ढलतने के बा clamps नहीं ठहेते कहते हैं, यहां रात को जो ठहेरता है, यह तो पत्थर का बन जाता है, यह तो उसकी मौत हो जाती है कितना सच है, पहना मुश्किल है डार्चलिंग, डार्चलिंग के खुपसूरते के बारे में तो आपने सुनाई होगा, जानते होंगे डार्चलिंग का एक हिल स्टेशन, कुर्चियंग, एक अंग्रेजी के कर्च का मतलब होता है श्राप इसे कज स्टेशन, इस जगे का नाम पढ़ा कुर्चियंग, यनि की श्रापिज जगे यहाँ के डाव हिल जाकर के पता चलता है, जहां के बारे में कहा जाता है कि यहां के जंगल में एक सिरकटा व्यक्ती खूंता है रात के समय दाव हिल के जंगलों में जाना मौत को निमंत्रन देना होता है दाव हिल के अलावा यहां के कुछ और भी स्थान है जो हांटेट माने जाते है इसलिए जब भी कभी इस हिल स्टेशन पर घूमने जाएं तो इन बातों का जरूर खायाल रखें लापरवाहि बिल्कुल ना करें राजिस्तान के अलवर जिले में इस्तित यह मानगढ का किला जो की बहुत ही फेमास है इसका इतिहास बहुत पुराना है इस किले को कुछ लोग प्रेत, बंधित तो कुछ तांत्रिक दोरा श्रापित मानते हैं कारण जो भी हो लेकिन ये किला वर्षों से एक रहस्त बना हुआ है भारत के सरकार के पुरतत विभाग ने इस किले में रात के समय प्रवेश वर्जित कर रखा है ये किस कारण से किया है ये तो नहीं कहा जा सकता लेकिन कहते हैं कि यहां रात के समय जाना खद्रेते खाली नहीं है इसलिए वहां रात में नहीं जाने दिया जाता है यह है महराश्रा के लेतूर चिले में इस्थित हर गुलाल गाउं हरा गुलाल गाउं कहते हैं कि यहां से 15 वी शताबदी में काले जादू से डायन बनाने की परंपरा शुरू हुई आज भी यह गाउं डायन के डर के साय में जीता है और कई चीजें यहां रात के समय करने की मना ही है यहां कोई भी व्यक्ती रात के समय पेड़ के आसपास पेड़ पर नहीं सोता है पेड में कील नहीं ठोकता है और ना पेड के आसपास मुत्र ऐसे कोई गंदी चीज करता है माना चाता है कि ऐसे गलती करने से डायन उसकी हालव खराब कर देती है वो उसे जिंदा नहीं छोड़ती है जैसल मेर में करीब 18 किलो मीटर की दूरी पर बसा है श्रापित गाउं कुलधारा चोकि 1825 से विरान पड़ा है आखिर क्यों कहते हैं कि पीलवारा ब्रह्मनों ने इस गाउं को श्राप दिया कि यह कभी दोबारा बस नहीं पाएगा तब से यह गाउं विरान पड़ा हुआ है आसपास के इलाके में रहने वाले लोग बताते हैं कि यहां यहां रात में भूत प्रेट की आवाजें आती हैं, सुनाई देती हैं, इसलिए इस गाओं में रात के समय कोई नहीं जाता है ये है आसाम की जन्टीला वैसी, इस स्थान पर रहस का ये कोई नहीं जानता है कि ये कैसा रहस है, लेकिन इस स्थान पर एक अजब घटना होती है अनेरी रातों में यहाँ पंची आकर के आत्मत्या करते हैं आपको हर तरफ यहाँ मरे हुए पंची दिखाई देंगे यह भी एक mysterious place है जगए है यह है मतुरा का निर्धी वन कहते हैं यहाँ पर आज भी वगवान श्रीक्रेश्न देवी रादा गोपी के संग राश रचाते हैं इसलिए श्राम धलते ही इस बन का दर्वाजा बंद कर दिया जाता है पर चुपच्छी भी यहाँ नहीं रहते हैं सब चले जाते हैं और जो कोई भी यहाँ रुपता है उसकी यह तो म्रत्य हो जाती है यह वो अपने सुधबुद खो देता है मठ्य प्रदेश के पोहरी कस्वे में 2100 साल पुराना वीर खंडेरवार का एक किला इस किले के बारे में इस्तानिया लोग का कहना है कि हर राथ इस किले से गुंगरूँ की आवाज आती है कहती हैं किले में आज भी राथ के समय खंडेर की सभा लगती है जिसमें नर्द क्यों का रत्त होता है इसलिए शाम धलते ही ये बन्द हो जाता है इस किले के आस्पास कोई नहीं भटकता है कलीजर का किला जो की इतिहास में एक खासा महात तुरखता है उसके बारे में भी ऐसे ही कहा जाता है कि यहां भी रात को गुरूओं की आवाज आती है पद्वंबति के पाइलों की आवाज की गुंज यहां सुनाई दो देती है जो भी यहां पे रुपता है रात में इसलिए यहां भी रात को नहीं रुपते हैं लोग यहां हर तरह आपको नर कंकाल दिखाएंगे इन नर कंकालों का क्या रहस है यह कोई नहीं जानता कुछ प्राक्रतिक आपदा तो कुछ वज्ञानिक मानते हैं लेकिन रहस अब भी बरकरार है यहां रात को तो क्या दिन में भी जाना खत्रे से खाली नहीं है क्योंकि यहां मौसम की भी बहुत कठिनाई होती है बदलता रहता है इसलिए यह जगे भी खत्रे से खाली नहीं है ये हैं वो दस भारत की खतरनात रहस्माई जगए जहां पर जाने से पहले एक बात जरूर इनके बारी में पढ़ ले जान ले उसके बाद ही वहाँ पर जाएं को मुँने के लिए इससे तरह चे हम दूसरे वीडियो भी लाएंगे चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो अच्छा लगते हैं से लाइक और शेयर जरूर करिए का कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए जो भी इसमें कुछ सुधार किया जा सकता है हम जरूर करेंगे